मैंने ये तो कभी नहीं सोचा था कि टॉप ट्वेंटी में आऊँगी। हर एस्पिरेंट की तरह यही आशा थी कि बस लिस्ट में नाम आ जाए।
ठीक है।
तो ये बहुत ही बड़ा मोमेंट है मेरे लिए भी और मेरी फैमिली के लिए भी।
कितनी तैयारियां की गई आप लोग, कितना चैलेंजेस था ये?
हाँ, एक्चुअली ये मेरा सेकंड अटेम्प्ट था और मेरी मैं तैयारी दो हज़ार इक्कीस से कर रही हूँ, तो अभी तीन साल हो चुके हैं और चैलेंजिंग रहा है ऑफ कोर्स ये पाथ, क्योंकि बहुत आइसोलेशन में रहना होता है, अकेले रहना होता है, सोशल लाइफ पे बहुत सैक्रिफाइस करना होता है। लेकिन इसके बावजूद मैं सम, समझती हूँ कि फैमिली और फ्रेंड्स ने काफ़ी मुझे सपोर्ट किया इस जर्नी में।
अच्छा, जब तैयारी कर रही थी तो क्या ये लग रहा था कि टॉप ट्वेंटी में इस तरह से रैंक आ जाएगा?
एक्चुअली uh, मैं जब तैयारी करी थी तो मैंने कभी ये सोच के नहीं चला कि मुझे इतनी ही रैंक चाहिए या इतनी रैंक पानी है। मैं हमेशा इस चीज़ में बिलीव करती हूँ कि हम सिर्फ हार्ड वर्क कर सकते हैं, बाकी रिजल्ट्स ऊपर वाले के हाथ में होते हैं और लक ऊपर वाले का हाथ में होता है। तो टॉप ट्वेंटी कभी माइंड में नहीं था, वो तो बाय गॉड्स ग्रेस ऐसा हो गया।
पढ़ाई के दौरान किस किस का सपोर्ट रहा, कैसा रहा, कितना समय लगा?
पढ़ाई के दौरान मुझे काफ़ी तरफ से सपोर्ट मिला। मेरे दो स्टडी ग्रुप्स भी थे मेरे फ्रेंड्स के साथ ही जो एस्पिरेंट्स रहे हैं, तो उसमें मुझे बहुत काफ़ी सपोर्ट मिला सीनियर एस्पिरेंट्स से भी। इसके अलावा मेरी मदर ने इस जर्नी में मेरी काफ़ी सपोर्ट करी। किसी भी प्रकार का प्रेशर नहीं था करियर में कि इतने साल में निकाल लेना है पेपर या कोई financial issues by God's grace ऐसे नहीं हुए। तो फ्रेंड्स और फैमिली का ही बहुत बड़ा सपोर्ट रहा।
अच्छा, अब जो नए बच्चे तैयारी कर रहे हैं एस्पिरेंट्स, उनके लिए क्या कहेंगे, क्या पैटर्न रहेगा पढ़ाई का, किस तरह पढ़ाई आपने की, उनको क्या कहेंगे?
या तो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री अटेम्प्ट का जो पैटर्न था पेपर का वो थोड़ा डिफरेंट था और इस वजह से सब काफ़ी डर भी गए थे प्रीलिम्स को लेकर के। लेकिन मेरा मानना यही है कि अगर हम स्टैटिक नॉलेज हमारी अच्छी है और जो बेसिक सोर्सेज हैं वो हमने अच्छे से कवर किए हैं और करंट अफेयर्स भी हमने मोर और लेस किया है, तो I think कोई मुश्किल नहीं है इस पेपर को निकालना।
आगे क्या आगे आप क्या कुछ तैयारियां करेंगे?
आप अब आगे किस तरह देख रहे हैं आप, आगे क्या रहेगा?
या आगे I look forward to the training कि मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, जो आगे के चैलेंजेस जो जॉब में आएंगे उसके लिए तैयार करेंगे और मुझे डाइवर्स लोगों से भी मिलने का मौका मिलेगा कोचिंग कोर्स के दौरान। तो I am looking forward to it.
दोस्तों भी सभी कॉल आ रहे होंगे, दोस्त वगैरह सब, किस तरह के फीलिंग है?
या Uh, सब काफ़ी खुश हैं। It's a moment of pride for the family considering the fact कि I am the first civil servant, first one to appear for the exam and being able to make it. और दोस्तों का जिन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया, जब कभी लगता था कि नहीं क्लियर होगा तो कहते थे कि हमें तुम्हारे ऊपर बिलीफ है, तो उनका भी काफ़ी वो भी काफ़ी खुश हैं इस सफलता से।
Thank you.